अब यहां से हम फीबो लेंगे यह एरिया लेंगे आपको फीबो मिल रहा है पर्फिक्ट करने कोशिस करना ठीक है आपको यहां फीबो मिल रहा है लगबक 50 और 50 के आज पास आपको यहां के लगबक सपोर्ट होना चाहिए था एक से किन मैं एक लाइन मना लेता हूं देखो मैं यह चीजें आगे CTG तू में आओगे ना उसके बाद में तो यह रेगुलर होने लग जाएंगे आपकी अगर आपको कम्यूकेट करोगे तो प्रोपर आगे क्योंकि मैं उनके साथ तो रेगुलर में मोर्निंग में भी क्लास होती है तो रेगुलर चलेगी फिर वो अब यहां देखो आपको क्या देखने को मिल रहा है कि यहां पर 50 है अपना यह स्पेस में कंफर्ट स्पेस है कि मार्केट यहां रुकना चाहिए अब इसके आज-पास हम एक मिनिट में वह परिस्तितियां डूना स्टार्ट करेंगे जिस परिस्तितयों पर हम यह भी कह सकते हैं कि यह आज का डोल रूसकता है और इससाप से स्ट्रेड करेंगे और ट्रेडिंग नहीं करेंगगे और यहां है सब लेकिन संद्रेश के शाफ से बता नहीं गुरूंगा अब यहां पर देखते हैं संद्रेश दो देखने वाला समझ जाएगा जिसने देखिए अब यहां से मार्केट ने तेजी से गिरावट दी यह अपना वह एरिया आज चुका था जिस एरिया के अंदर हम करेंगे ठीक है लगवग हम वो रेट देख रहे हैं तो 3700 535 के नीचे से देख सकते हैं 35745 कि मैं यह एरिया यह एरिया के आज पास यह वह रेंज आ चुकिए जिसे आज पास से अपना क्या देख सकते हैं करते हैं आप यह चीज और देखेंगे कैसी केंडल आ रही है आप एक चीज और देहान रखना आज मैंने वालब यह जो पहली बार जो उठावट आती वह कभी भी सक्सेस नहीं होती आप यह ध्यान रखना और वह अगर पैनिक लिया बड़ी ग्रीड यह भी ग्रीड गेंडल होती है लगता है लोगों को कि मार्केट कहीं ना कहीं ऊपर निकल जाएगा तो हम ऐसे में जब रुपता ना मार करें चाहिं तो पहला में नहीं जाता है तो पहली बार में ग्रीड केंडल और या आप यह था कि यह लिए वलेवल एक लाइवद तो मार्केट ने किया कि इसको वाप्रीवी किया तो तो हम आगर इसके आस-पास देख चाया अभी हमारा कोई स्थ्रॉक्ट्ट्र त्यार न यह होगा स्पेस क्रेट करें मार्केट यहां क्या कर रहा है स्पेस क्रेट कर रहा है मार्केट यहां क्या कर रहा है स्पेस क्रेट कर रहा है तो अब हम अपनी विधियां भी देखेंगे कि क्या मैथट बन रहे होते हैं हमारा एक मैथट यहां बन रहा था और यहां पर जस्ट टी क्यों क्यों कि सब्सक्राइब करता है यह इसका इंपेक्ट है क्या यह समझ में आता आप लोगों को यह इंपक्ड यह ताल कि यह उसका मैं नहीं ताल कि आपने को अपने को क्या मिल रहा है तो मेरे आपके शिखाने के लिए यह पब्लिश किया और मैंने आपके शिखाने के लिए यह पब्लिश किया था यहां के बाद में अपने को डिस्काउंट प्राइज भी मिल रहा है और डिस्काउंट प्राइज भी आप एक्जेक्ट होना सीखो कहां एक्जेक्ट होने की बात कर रहा हूं मैंने शिरफ 50 की बात नहीं करता आप मुल्टिपल टाचेज देखो बोडी बहुत बिल्कुल डिस्काउंट प्राइज आप यहां बाइंग कर सकते देए अगर मैं यहां होता तो मैं कंफरम्ली बाइंग करता और साइध यह मेरा नया वाला टर्मिनल नहीं होता और मैं इस पर पूरे टाइम बना भी रहता ट्रेडिंग में आज मैंने बहुत कम ट्रेड करी है और मेरी ट्रेड मोर देन 90 परसेंट रहती है अब यह मान के चलो अगर यह ट्रेड है मैं यहां लेता तो यह बहुत अच्छा प्रोफिट में ले पाता ठीक है तो आप अगर यहां ट्रेड ले ओगे तो आपके पास अब रिजन आ रहे हैं आप देखो यह वाला बड़ी समझाया था यह एरिया निकलता तो आप समझ रहे हो कि यह वाली संद्रेज कैसी है आपको पता चल जाएगा ठीक है उसके बाद में आप छोटा ट्रेल करके क्यों लो फिर आप ट्रेल करो यह एरिया यह सबसे बहतरीन ट्रेड थी आज की चार्ट स्ट्रक्शर के इसाब से कंप्लिटली आप अगर चार्ट स्ट्रक्शर रीड करते हो तो आपको यह एरिया सबसे बेस था और ब्रेकेट प्ले वाला एरिया बता रहा हूं आपको यहां नहीं कि मैंने यहां पर आप ट्रेड करो यह एरिया एसल रखो आप ऊपर कर टार्गेट ले लो फिर आप इतन लेंगे तो प्रफेक्टली इसको हम ट्रेल कर पाएंगे बैटर मलब उसका रिवार्ड ले पाएंगे एक ट्रेड तो यह होगी उसके बाद में आगर हम आगे ट्रेड देखते हैं अब यहां आगे लोग कंफर्म होना सुरू हो जाते हैं यहां नहीं लेना लास्ट हैं तुक लोगा सिफान दिखि tonnes तो यह यह मार्कट वापिस आथा नीचे की सेड़ में और यह एरिया जो मैं आब कहां था कही ना कहीं यह ए इंपोर्टेंट इ송ी में ने बताए इस दिखता है इसे बेंगावट में यहां यहां के बाद में यह अपना क्या होता है इस पर हमें देखना होता है वाज करना होता कि market अग्जेक्ट लीग इस दिगह क्या कर रहा है जब हमने तो यहां का breakout दिखेगा संडेज का breakout दिखेगा फ्लाइमेक्स का सपोर्ट दिखेगा जो स्पेस बनाया उसका यूज करतावा दिखाए देगा इन सारी वजहों से हम क्या करते हैं कि छोटा सा ऐसल हमारा त्यार हो जाता है इस एरिया में इस जगह का सपोर्ट दिखेगा और यह एरिया वेल्यू पीछे से भी रख रहा है तो इस कई जगह से हम कंफर्म होने के बाद में एक ट्रेड को कंफर्म करते हैं कि चलो अब एक ब्रेकेट प्ले किया जाए और ब्रेकेट भी आप डिसकाउंट पर करो यह वाला डिसकाउंट है अगर फिर भी आप नहीं कर सक अगर आपको दिन में दो ट्रेड करनी है यह यह बेटर थी एक यह बेटर थी और दोनों के अंदर संडेय का सपोड़ इसक पाद में बहत्रीन त्रेड हैं मैं देखो यह वहांगी संडेज को तोड़ने के पादा बहत्रीन मोमेंटम मिला है अगर पूरे दिन को आप देखोगे तो आपको जो बहत्रीन मोमेंटम है वो किस ने कैच करवाए और Il कि आपको साइक्लोजी के साथ में सं रेज को प्रेट करना बताया है यहां आप बाइंग करोगे और यह एरिया पर आप सैलिंग करोगे अगर आप किना आफ बाइंग करी है यह जल्दी कर चुका था और कितना टाइम लगाया अगर मार्केट में जो आपको यहां मिल रहा था शायद वह यह यहां भी नहीं मिल रहा हो तो कहां मिल सकता है हम बाइंग करेंगे यहां के आज पास हम स्टेडल डाल सकते थे सोट स्टेडल क्योंकि हाइए अपना हैवी रसिस्टेंस है यह वाली में मैं गैप दे रहा हूं क्योंकि मार्केट को मैं नीचे की साइड नहीं देख रहा हूं मैं यहां रेंज बाउंड देख रहा हूं इसलिए मैंने तो आप इसी रेंज के बीच में पूरे दिन ट्रेड करोगे आपको कितनी बहतर ट्रेड मिल जाती है लेकिन इस चीज़ के लिए आपको चार्ट को प् किया मामूली बहुत कोई हो गया नहीं किया आज मैंने संद्रेज के आपको चार्ट में ट्रेडें दिखाई भी हैं ट्रेडें करके भी दिखाई है और शाइद मैंने यह सारी चीज़ें शेयर भी करी हैं शिरफ संद्रेज पर इस अकाउंट में जिरोधा वाला भी कर रहा यहां पे टेंट हो सकते तंट यह यह और यहां पर आप यह पार्स ट्रेड करना चाहा हो तो इस बार स्ट्रेड लग कि तो यह सारी चीज हो के लोजिक रीजन हमें चाय्ट स्टॉक्शन में समझ में आ रहे हैं किसी का कोई गुशन है क्योंकि इस पूरे दोरान कोई इस पूरे में या इस वाले टाइम फ्रेम को लेके देखो मैंने टॉप क्यों बनाया इसका रिजन बता दिया है सब्सक्राइब देखो यह चीज़ें क्या मैं इसलिए तो टीम का सपोर्ट देखता हूं क्योंकि कुछ चीज़ें मेरे से भी मिस होते हैं प्रब्रक्राइब थैर इसलिए तो मैं देखता हूँ कि यह से टुम सायार होगे तो इस हैं लेकिन एक चीज़ और देखो आप इसमें आपको वेव होनी चाहिए अगर वेव नहीं है तो फिर आप क्या देखोंगे कि एक सेकें यहां जाता हूं आप अगर वेविए यह अग मैंने कहा कि इसको इतना हम मजबूत नहीं मानेंगे अब हम इसको मजबूत क्या बना नहीं सकते तो यह मजबूत बनाएगा आप समझ रहे हो यह वाली चीज के साथ में आपने यह चीज अटेज करी और यह भी पंदरा मिनिट का यह रेसिस्टेंस सपोर्ट तो अब आपकी कि आप यहां पर हम फीभो का बीए रहा है कि इस बात बोली तो दोनों तीनों चीज़े मिली अगर आप ने यहां पर ट्रेड ली होती ब्रेक ट्ले किया होता बाइस आपने एक एसल खालिया होगा या दो आशल भी खालिया होगी चोटे-चोटे-चोटे-दो-पंस-प्व तो क्या बेनिफिट है हमारी स्टेडी का और यह शिरफ मैं इतना नहीं कह रहा है कि आप यहां देखो मैंने आपको नूर्मली बताया था नूर्मली अब यहां पर जाने के बाद में हम क्या करेंगे साइक्लोजी भी देखते हैं और एक्च्वली में हमने यहां के आसपा और इसी लिए मैंने इस केंडल में ट्रेड भी ली थी वह मनें आपको दिखाई भी तो कहने का मतलब क्या यहां पर हम साइक्लोजीकली भी कंफरम हो रहे हैं प्रिट अब चोटी चीज़ों में यहां पर देखना पड़ेंगा एपनी साइक्लोजी जी की है उप ऊंत्रेडट ले सकते अब ऐसा नहीं कि मैं इसी केंडल में ट्रेड ले रहा था आप देखो मैंने इस केंडल में एंट्री नहीं लिये मैं और भी कंफरमेशन देखता हूं मेरी एंट्री बिल्कुल टोप के ऊपर यहां नहीं थी इसटwar में भी नहीं थी मेरी मेरी एंट्रीश के डिस्कांट प्राइज थी この ऐस जगह के आज पास रहे सब्सक्राइD तो मैंने जब इसका डिस्कांट लिया तो मेरा इसल Whew छोटा है अब मेरा इसल सोटा है अब मैं नीचे की साइड ले सकता हूं मार्केट अलड़ी एक मोमेंटम दिखा चुका उपर का हाई तोड़ा है हाई के बाद में रिवर्सल का निशान देखो जो रिवर्सल होते ना वो में जगाओं पे बनते हैं यह रिवर्सल है ठीक है यह रिवर् करते हैं हमेशा है या तो वोटम पे आपको या तो यह ताज केंडल दिखाई देगी का लिए वे पिन बार बोलो है ले रहे हैं तो हमारे हैं कि रिजिन क्या है यहां कि ब्रेकट पले गए इसाफ़े और उसके बाद मार्केट ने दिए अप मैं कर रहा हूं कि आप पांच पॉइंट के ऐसल चार बार भी खागे तो क्या पुरक पड़ता है और कल मैंन यह मैंने आज इंगा और सारा संडेज का कॉंशिप्ट दिखाने के लिए मैं आज यह क्यों किया मैं पहले तहुक्र आप लोगों को समझाने के लिए मैंने शिरफ आज संरेज लगई आप इस ले लेड निरह कां मेरा कहने का मतल़ आप को क्या करना है आज मैंने लो कल सिस्टम समझाये उसके हाब कि एंट्रिय ऑफ बेचिंवेस से मिल सकती है जैसे एक एर्या मार्क रो मैनीं कहता कि इतना छोटा करो इतना कर दो इतना कर दो काव किखे म कि यह आज करो यह आपका और उसके बाद में आप इसके दो या तीन रिख्टो एक रीजन दो रीजन तीन और मेरे पास वह प्राइवेट आज आए रवेट ना आए गरूप में बेजना साओ गुरूप में मैं कई बार सारी इमेजन नहीं देखता इसलिए कर रहा हूं प्राइवेट आजाएगी फिर